Hello friends, welcome to CS Center. We are going to discuss the big news of the day, right? देखिए कॉन्टेक्स्ट क्या है हम ये ले लेते हैं पहले। अब सभी को पता है जी ट्वेंटी की जो एनुअल प्रेसिडेंटशिप होती है इस समय INDIA के पास है 2023 का, इसका हम प्रेसिडेंटशिप कर रहे हैं। और INDIA इस समय वर्ल्ड पे एकदम आज वर्ल्ड लीडर के रूप में काम कर रहा है। हालाँकि इससे पहले भी किया है, जैसे जब INDIA इंडिपेंडेंट हुआ 1947 और 47 से लेकर के 1991 तक कोल्ड वार चला था, INDIA थर्ड वर्ल्ड को रिप्रेजेंट किया। इस समय भी ये थर्ड वर्ल्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, बस थोड़ा सा एक अलग तरीका का नेचर है, प्रेसिडेंटशिप कर रहा है। और उसके बाद एक वर्ड निकल करके आया जो INDIA का काफी मतलब स्ट्रॉन्ग वर्ड है, ये GLOBAL SOUTH SUMMIT। तो हमारे दिमाग में ये आना चाहिए कि GLOBAL SOUTH SUMMIT है मतलब क्या है। पहले से बात GLOBAL SOUTH का मतलब क्या होता है ये देखिए, हमने पहले ही लेक्चर में बना रखा है, बट आज हम यहाँ पे फिर से डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हेडिंग है INDIA to host voice of the GLOBAL SOUTH SUMMIT। ये समिट हो रही है 12 जनवरी से लेकर 13 जनवरी के बीच में होगा। ये हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं विनय क्वात्रा, ये कुछ अपने स्टेटमेंट देते हैं। ये कहते हैं कि 12 से लेकर तेरह, बारह तेरह जनवरी को जो कि हमारा क्या रहेगा, GLOBAL SOUTH की समिट चलेगी। ये वर्चुअल मीटिंग होगी। More than twenty country, more than 120 country जो है कि पार्टिसिपेट करेंगे। और ये अब ऐसा नहीं कहीं पर्टिकुलर जगह पर हो रहा है, ये वर्चुअली हो रहा है, डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर से लोग आएँगे करेंगे। दूसरी चीज, GLOBAL SOUTH का मतलब देख लीजिए क्या होता है। GLOBAL SOUTH का मतलब होता है रेफर टू डेवलपिंग या फिर developing and less develop country of the world. इसमें आपका ऑलमोस्ट कुछ ही स्टेट को, कंट्री को छोड़ दिए, पूरा Asia, Asia continent, sorry Africa continent आ जाएगा, South Asia, South East Asia country आ जाएँगी, लैटिन अमेरिका आ जाएगा। तो मतलब क्या है कि almost two third world country जो कि इसमें आ जाएँगी, कुछ डेवलप कंट्री को छोड़ करके। दूसरी चीज है जो GLOBAL SOUTH है, ये initiative inspired by the prime minister of INDIA का एक विजन है, उससे सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विश्वास, सबका विकास और सबका प्रयास। ठीक है, फिर से हम देख लेते हैं, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास। ठीक है, मतलब सबको हम साथ लेके चलेंगे। और ये अंडरमाइन द फिलोसफी जो INDIA का है, अंडरपिन जो फिलोसफी वसुधैव कुटुंबकम, मतलब सर्वधर्म समभावा, मतलब सबका जो है कि कल्याण हो, ये हमारे ग्रंथों में लिखा गया, उसके बेस पे ये है। दूसरी बात है ये इंश्योर करेगा valuable input the generate partnership country in the voice of the global summit south summit develop receive due to globally recognise globally. India ongoing presidency G twenty, ये सोशल अप्रोच है कि इनिशिएटिव ये लिया जा रहा है। दूसरी चीज़ है जी ट्वेंटी का जो हमारा presidency will shape the consultation with not just our G twenty partner but also our follow over travel and the global south. G twenty का जो न केवल जी ट्वेंटी मेंबर्स को ही जो प्रेसिडेंसी जी ट्वेंटी का चल रहा है, हमें पता है कि G twenty G twenty G मतलब group of the twenty country का है, हाईली डेवलप मतलब इकोनॉमिक पावरफुल है, उनका ग्रुप है। तो इसे ये कह रहा है ना कि ये जो है जी ट्वेंटी अब केवल डेवलपिंग कंट्री को मतलब जो डेवलप्ड है उन्हीं के साथ नहीं, जो GLOBAL SOUTH है उसके भी वॉइस को कहीं ना कहीं इंक्रीज करे। दूसरी बात है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने कहा कि समिट जो ग्लोबल साउथ का चल रही है ये दस सेशन होगा, चार और छह के रेशियो में होगा। पहला जो होगा वो जो कि चार जो कि जनवरी को होगा, चार सेशन, और जो कि छह सेशन जो होगा तेरह जनवरी को होगा। इसमें जो है कि डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्री पार्टिसिपेट करेंगे। दूसरी चीज है जो इसका ग्लोबल साउथ समिट हो रही है, इसका जो थीम है वो देख लेते क्या है। Voice of global south for human centric development and that of the concluding leader session is unity of voice, unity of prospers. Is that clear? उसके बाद ये कहते हैं कि एट मिनिस्ट्रियल सेशन होगा जिसमें फाइनेंस मिनिस्ट्री शामिल होगी, environment ministry, foreign ministry, energy ministry, climate change, health, education, ये सारी मिनिस्ट्री जो है कि कॉमर्स मिनिस्ट्री, सब एक दूसरे के पार्टिसिपेट करेंगे और अपने अपने कंसर्न्स यहाँ पे एक्सप्रेस करेंगे। और ये ही हमने डिस्कस करने की कोशिश की है। ग्लोबल साउथ क्या होता है हमने अलग से भी लेक्चर किया है, फिर भी यहाँ पे हमने डिस्कस कर दिया क्योंकि हम अपडेट रहे। आपसे ये पूछ सकता है कि ग्लोबल साउथ समिट का थीम क्या है, ठीक है, तो इस वजह से हमने डिस्कस किया है। सो इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much discussion.